Hello friends, welcome to my YouTube channel Newtech Sagir Alam. Please like and subscribe my YouTube channel and like Facebook page.
आज के वीडियो में bitcoin से संबंधित ताजा खबर के बारे में बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का ताजा खबर। माइक्रोस्ट्रेटी के सीईओ ने bitcoin की कीमत $6 मिलियन तक पहुंचने की भविष्यवाणी की। माइक्रोस्ट्रेटी के सीईओ को उम्मीद है कि bitcoin की कीमत $6 मिलियन तक पहुंच जाएगी, यह देखते हुए कि यह अजेय है और सोने की जगह लेगा। कार्यकारी के पास व्यक्तिगत रूप से 17,732 bitcoin हैं, जबकि उनकी कंपनी के पास 122478 bitcoin हैं। अगला खबर, स्विफ्ट का लक्ष्य 2022 में टोकनाइजेशन का परीक्षण करना है। क्लियरस्ट्रीम, नॉर्दर्न ट्रस्ट, SETL भाग लेंगे। स्विफ्ट बेल्जियम स्थित सहकारी संस्था जो दुनिया भर में बैंकों के बीच वित्तीय लेनदेन के मध्यस्थ और निपटान निष्पादक के रूप में कार्य करती है, 2022 में परिसंपत्ति टोकन के साथ प्रयोग करने की योजना बना रही है। इस विषय के बारे में एक ब्लॉग पोस्ट में स्विफ्ट ने नोट किया कि यह क्लियरस्ट्रीम जैसी फर्मों के साथ काम करेगा। नॉर्दर्न ट्रस्ट और SETL को टोकन प्लेटफॉर्म के लिए एक इंटरकनेक्टर के रूप में स्विफ्ट का उपयोग करने की व्यवहार्यता और लाभ का पता लगाने के लिए। अगला खबर, बदमाशों और वानरों के साथ 30 दिन की NFT बिक्री जारी है। मेटावर्स ट्रेड वॉल्यूम आसमान छू रहा है। पिछले 30 दिनों के दौरान दर्ज अपूर्णीय टोकन NFT बिक्री की संख्या में लगभग 362374 बिक्री शामिल थी। पिछले 30 दिनों के दौरान प्रमुख NFT market place OpenSea ने पिछले महीने से 22.88% की वृद्धि के साथ $2.39 बिलियन का प्रसंस्करण किया। पिछले महीने से डिसेंट्रलैंड की मात्रा 192% उछलकर $28 मिलियन से अधिक की बिक्री तक पहुंच गई है। अगला खबर, पूर्व वित्त सचिव को संदेह है कि भारत सरकार crypto को समझती है। भारत सरकार ने cryptocurrency बिल पेश नहीं किया है, जिसे संसद के शीतकालीन सत्र में सूचीबद्ध करने के लिए सूचीबद्ध किया गया था। पूर्व वित्त सचिव सुभाष चंद्र गर्ग का कहना है कि उन्हें crypto का पता लगाने के लिए भारत सरकार की क्षमता पर कोई भरोसा नहीं है। गर्ग ने अंतर मंत्रालयी समिति का नेतृत्व किया, जिसने मूल crypto बिल का मसौदा तैयार किया जो bitcoin जैसी cryptocurrency पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव करता है। अगला खबर, विकेंद्रीकृत एक्सचेंज वॉल्यूम 2021 में $1 ट्रिलियन से अधिक हो गया, अनिस्वैप पैक में सबसे आगे है। इस साल विकेंद्रीकृत एक्सचेंज DX volume बहुत प्रमुख हो गए हैं और कुछ DX application ऐसे वॉल्यूम से निपट रहे हैं जो बड़े केंद्रीकृत crypto एक्सचेंजों के लिए बड़े पैमाने पर हैं। पिछले 7 दिनों के दौरान एथेरियम आधारित डेक्स प्लेटफॉर्म ने $21 बिलियन का प्रसंस्करण किया, जिसमें यूनिस्वैप ने आज सभी एथेरियम आधारित डेक्स एप्लीकेशन का 71% कब्जा कर लिया। The block research और हाल ही में अपडेट किए गए मैट्रिक्स द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के आंकड़े बताते हैं कि डेक्स प्लेटफॉर्म ने वर्ष के दौरान $1 ट्रिलियन की मात्रा देखी। इसी के साथ आज का ताज़ा खबर समाप्त हुआ। ऐसी खबर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। मिलते हैं अगले खबर में। खुदा हाफिज।